रादे रादे मित्रों, आज हम आपके लिए यहां पर लेकर आए हैं कामिका एकादशी वरत का महत्व पूजन विधी और वरतकता, कामिका एकादशी शामण मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी को पड़ती है और इस एकादशी को बहुत ही विशिष्ट माना जाता है, ऐसी कादशी के मात्र महात्मिश्रवर से वाजपे यग्य का फल प्राप्त होता है इस दिन जो मनुष्य शंक चक्र गदाधारी एवं शीधर नामक विष्णुजी का पूजन करता है और भक्ति पूर्वक ध्यान करता है उसको नए मिशारिने में एवं पुशकर तथा काशी में प्राप्त होता है उससे भी अधिक उत्तम फल की प्राप्ती होती है वह फल इस प्रकार का है कि जो सूरिग्रहन के अवसर पर गुरुशेत्र में स्नान एवं श्री केदार नाजजी के दर्शन से भी होना कठिन है व्यतिपात योग में गंड़की नदी में स्नान करने से ए इस एकादशी का वरत रखना और समुद्र परियंत भूमिका दान करना दोनों का फल समान होता है अधर पाप में लिप्त एवं असार रूपी संसार में फसे हुए मनुश्यों को स्वयम के उध्धार के निमित इस एकादशी के दिन अनेको प्रियत्न पूर्वक वरत करके भगवान का भक्ति पूर्वक पूजन करना चाहिए अध्यात में विद्या जिनको ग्यात है उनको जिस जिस फल की प्राप्ती होती है उस उस फल की प्राप्ती मनुश्यों को इस एकादशी का वरत करके प्रात्री में जागरन करने से होती है इस एकादशी के वरत का ही प् दुजा से भगवान उस प्रकार संतुष्ट नहीं होते हैं, जितना कि तुलसी पत्र के पूजन करने से संतुष्ट होते हैं, जिन मनुश्यों ने तुलसी की मंज़री द्वारा भगवन का पूजन किया है, वे अपने जन्म-जन्मांतरों के घोरपापों को भी नश्ट कर ड तो मनुश्य रात्रि परियंत भगवन की प्रतिमा के सम्मुक दीप को जलाया करता है। उसके पितर लोगों को भी अम्रित प्राप्त होता है। गरत एवं तिल के तेल से दीपक जलाने वाले को इस एकादशी के प्रभाव के द्वारा स्वर्ग लोग की प्राप्ति होती है। इसलिए इस प्रकार की पापिनाशनी एकादशी के वरत को हर व्यक्ति को करना चाहिए। इसके प्रभाव से अनेको प्रकार की हत्याएं अठा ब्रहम हत्या, ब्रून हत्या, आदि के जो महान बातक हैं वे शीग्र छूट जाते हैं और व्यक्ति को विश्नुलोग की प्राप्ति होती है। एक अदशी के दिन प्रातहकाल सुर्योदे से पहजे उठ करके स्नानाधिकारियों से निवर्त होने के पश्चार व्रत का संकल्प लेना चाहिए और इसके बाद श्री हरी के विग्रह का पूजन करना चाहिए। पगवान विश्नु को फूल, फल, तिल, दूद, पंचामरित, आधिपदात निवेदित करके आठो प्रहर निर्जल रह करके पगवान विश्नु के नाम का स्मरण और संकीतन करना चाहिए। एकादशी व्रत में ब्रामण बोजन एवन दक्षिना का बहुत महत्व होता है, इसलिए पारण से पहले, यानि कि द्वादशी तिति से पूर्व आपको ब्रामण को बोजन करवाना और उन्हें दक्षिना सहीच विदा करना आवश्यक है, इसके पशात ही आप व्रत का प कुराणों में वर्नित कथा के अनुसार प्राचीन काल में किसी गाउं में एक ठाकुर जी थे, क्रोधी ठाकुर का एक ब्रामण से जगड़ा हो गया और क्रोध में आकर ठाकुर से ब्रामण का खून हो जाता है, अतर अपने अपराद की शमाय आचना है तो ब्रामण का श् कुशी बन गया, पर नामसरू ब्रामणों ने उसके घर में भोजन करने से इंकार कर दिया, तब उन्होंने एक मुनी से निवेदन किया कि हे भगवन, मीरा यह पाप कैसे दूर होगा, इस पर मुनी ने उसे कामिका एकादशी व्रत करने की प्रीरना दी, ठाकुर ने वैसा ही किया, जैसा मुनी ने उसे करने के लिए कहा था, एक रात्री में जब भगवान की मूर्ती के पास वह शयन कर रहा था, तभी उसे स्वपन में प्रभु ने दर्शन दिये और उसके सभी पापों को दूर करके उसे इक शमादान दे दिया, तो यह थी कामिका एकादशी व पुरत कथा, नमू नारायन